नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको यूट्यूब चैनल फिनॉइज पे। ifci के share में शायद से आप भी फंसे हुए रहेंगे। अभी बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने ज़्यादा प्राइस में इसको खरीदा है, share में अभी लोअर सर्किट लग रहा है और इसको लेकर बहुत बार हम लोगों ने वीडियो बनाया और इसका टेक्निकल इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया है, जहां पे share में जो पता चल रहा था, मतलब अगर टेक्निकल इन्फॉर्मेशन आप देखते हैं एक दिन पहले से, जहां पे share में जो बहुत ज़्यादा खरीदारी हुआ था और समझ में आ रहा था कि share जो है यहाँ पे गिरावट बना सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा खरीदारी हुआ है तो यहाँ पे share गिरावट बना सकता है। और बहुत बार हम लोगों ने बताया भी कि ये share जो है अभी अगर देखते हैं तो लगभग 57, 58 के आसपास पहुंच सकता है। तो अभी यहाँ पे share देख सकते हैं दोस्तों 58 रुपीज के आसपास पहुंच गया। तो अभी ये share में क्या करना चाहिए इस वीडियो में डिटेल में समझेंगे हम लोग दोस्तों। रिक्वेस्ट करते हैं वीडियो पे पूरा बने रहिए, कहीं पे भी स्किप मत कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल फिनॉइज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए Share मार्केट से जुड़े कंटेंट पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बात है दोस्तों। ifci जो कि इन्वेस्टर्स को एक जबरदस्त रिटर्न दिया है ifci के share ने, और अभी share में गिरावट बन रहा है। बहुत बार हम लोग यही करते हैं कि मतलब जब कोई share में तेजी बनता है, जैसे कि आपने देखा रहेगा ऐसे बहुत सारे share से जहां पे आईआरएफ से भी देख सकते हैं, बहुत सारे ऐसे शेयर्स हम लोग को देखने को मिला है जहां पे शेयर्स में बहुत ज्यादा तेजी बनता है और इन्वेस्टर्स वो ज्यादा प्राइस में, ज्यादा दाम में जो है वो share को खरीदता है, उसके बाद share में गिरावट बनता है। तो इसीलिए दोस्तों हम लोग कोशिश करते हैं कि जब भी कोई वीडियो बनाते हैं उसको लेकर डिटेल में आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर किया जाए, उसके टेक्निकल इन्फॉर्मेशन, कंपनी के इन्फॉर्मेशन, ताकि आपको पता चले कि टेक्निकली share कैसा चल रहा है, आपको खरीदना है कि नहीं खरीदना है। अभी बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर टारगेट प्राइस क्या है। देखिए टारगेट प्राइस हम लोग नहीं दे सकते हैं, तो टारगेट प्राइस दे नहीं सकते, तो इसीलिए बोलते हैं कि जब भी आप कोई share खरीदते हैं एक बार खुद से भी रिसर्च कीजिए। और यहाँ पे अगर देखेंगे तो फिलहाल ifci के share में एक दिन में 5% के आसपास गिरावट बनता हुआ देखने को मिल रहा है। वही दोस्तों एक हफ्ते के अंदर 2.3% का गिरावट बनता हुआ देखने को मिल रहा है और एक महीने में देखिए 97.7% का इसने मतलब इसमें share में जो है तेजी बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो एक महीने में 97.7% का इसने तेजी दिया इन्वेस्टर्स को। फिलहाल share में अभी गिरावट बन रहा है। यहाँ पे देखिए जो ड्यूरेबिलिटी है ifci का वो है 35 out of 100, valuation 13 out of 100, momentum 81.30 out of 100। यहाँ पे ifci का दोस्तों एक महीने का जो इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, जहां पे एक महीने में इसने हाई प्राइस बनाया सेवेंटी वन रुपीज, अ, एटी पैसे का, और जो लो प्राइस बनाया है 29.95 पैसे का। और यहाँ पे अगर पॉइंट एटी पैसे का इसने एक हाई प्राइस बनाया है और एक हफ्ते का जो हाई प्राइस है वही उसका हाई प्राइस है 71.80 पैसे का।
और लो प्राइस 58.80 पैसे का। share जो है यहाँ पे लोअर सर्किट लगा दिया है दोस्तों, share जो है यहाँ पे लोअर सर्किट लगा दिया, तो ज्यादातर इन्वेस्टर्स यहाँ पे ज्यादा प्राइस में खरीद के रखा है ifci के share में। तो अभी क्या करना चाहिए, देखिए ifci का अगर देखेंगे तो और ज्यादा गिरावट बन सकता है दोस्तों, यहाँ से share जो है यहाँ से भी और ज्यादा गिरावट बना सकता है ifci के share में गिरावट बन सकता है। इसका जो क्यू थ्री ट्वेंटी फोर का रिजल्ट आया था तो बहुत सारे यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब जो है share में एक तेजी बना और कंसोलिडेटेड रिजल्ट जो है यहाँ पे थोड़ा हम लोग देख रहे थे कि आपको डिटेल में पता चले share में क्या चल रहा है। टोटल रेवेन्यू जो है thirty four point one percent का जंप हुआ था, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस 30.1% का जंप था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 25.3% का गिरावट था, ईबीआईडीटीए 21.5% का गिरावट था। एंड बात करते हैं दोस्तों इसका जो नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट जो है आ, उसमें जो है लगभग 57.4% का गिरावट था। तो ईबीआईडीटीए में गिरावट बनता हुआ देखने को मिला था ifci में, जो क्यू थ्री ट्वेंटी फोर का रिजल्ट आया था। नेट प्रॉफिट में भी गिरा जो है गिरावट बनता हुआ देखने को मिला था 47.4% के आसपास। तो इसका क्यू थ्री रिजल्ट आने के बाद ही जो है बोल सकते हैं कि share में जो है ज्यादा गिरावट बनता हुआ देखने को मिला है। अभी यहाँ पे टेक्निकली जो ये share टेक्निकली जो है ये share दोस्तों एक बुलिश लेवल बनाता हुआ देखने को मिल रहा है। आरएसआई इंडिकेटर कह रहे हैं share जो है ओवरबॉट लेवल पे है, मैकडी इंडिकेटर कह रहे हैं ये share जो है एक बुलिश लेवल बनाता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए अभी मतलब share बोल सकते हैं कि बहुत ज्यादा खरीदारी हुआ है तो उसके चलते जो है दोस्तों share में गिरावट बन सकता है। ifci के share में यहाँ से भी एक गिरावट बन सकता है। बीएसई और एनएसई मिला के जो एक दिन का एवरेज देखने को मिल रहा है वो है 10.7 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 61.4% का है और डिलीवरी वॉल्यूम जो है 6.5 मिलियन का है। एक हफ्ते का बीएसई एनएसई मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 36.6 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 43.4% का है और डिलीवरी वॉल्यूम जो है दोस्तों 15.9 मिलियन का है। एक महीने का बीएसई एनएसई मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 73.9 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 32.3% का है और डिलीवरी वॉल्यूम जो है 23.9 मिलियन का है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं डिलीवरी परसेंटेज जो है बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, डिलीवरी वॉल्यूम जो है यहाँ पे घटता हुआ देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग की बात करते हैं, प्रमोटर्स जो है प्रमोटर्स के पास 70.32% का स्टेक है, एफआईएस के पास 2.08% का स्टेक है, म्यूचुअल फंड के पास 0.03% का स्टेक है, अदर इंस्टीट्यूशन के पास 6.01% का स्टेक है, पब्लिक के पास 21.57% का स्टेक है। तो अभी दोस्तों ifci क्या जो एफआईएस का स्टेक है 1.87% का स्टेक था एफआईएस के पास, एफआईएस ने जो है स्टेक बढ़ा के 2.08% का कर दिया है स्टेक। वही दोस्तों कंपनी का जो प्रॉफिट है देख सकते हैं जो कि माइनस में था 254.88 करोड़ का, वो जो है घट के माइनस में नाइन, अभी 96.2 करोड़ का देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे पर क्वार्टर देखते हैं तो लगभग 100 मतलब दो तीन क्वार्टर के यहाँ पे हम लोग देखते हैं पिछले तीन क्वार्टर का, जहाँ पे 163.8% के आसपास जो है यहाँ पे बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है प्रॉफिट। वही रेवेन्यू की बात करते हैं दोस्तों, रेवेन्यू जो है थ्री hundred twenty four point thirty seven crore से यहाँ पे बढ़ के जो है six hundred twelve point zero three crore का हुआ है। तो पर क्वार्टर देखते हैं, ये पिछले दो क्वार्टर का देख रहे हैं आप लोग, पिछले दो क्वार्टर में पर क्वार्टर जो है forty seven point zero percent यहाँ पे बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है रेवेन्यू। तो अभी यहाँ पे दोस्तों म्यूचुअल फंड का जो है, म्यूचुअल फंड के पास zero point zero two percent का स्टेक था, माफ कीजिए zero point zero two percent हाँ स्टेक था, जहाँ पे म्यूचुअल फंड ने जो स्टेक यहाँ पे बढ़ा के थोड़ा सा बढ़ाया है, जहाँ पे zero point zero three percent का स्टेक कर दिया है। वही दोस्तों share जो है एक अच्छा खासा रिटर्न दिया। share में आप देख सकते हैं एक महीने के अंदर अगर देखेंगे तो लगभग ये share जो है one hundred nine point one percent के आसपास तेजी बनाया। एक महीने के अंदर ये share ने one hundred nine point one percent के आसपास तेजी बनाया। तो यहाँ पे अभी share में अगर देखेंगे तो मतलब आ, बोल सकते हैं कि इसका जो ifci का जो share है अभी यहाँ पे और ज़्यादा गिरावट बनाएगा। तो या मतलब ऐसा जो इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है टेक्निकली, जहाँ पे एक दिन का देख सकते हैं जो इसका लो प्राइस है 52.90 पैसे का और वही इसका हाई प्राइस है fifty two point nine, fifty eight point ninety पैसे का। एंड जो आ, बोल सकते हैं 52 का जो इसका लो प्राइस है नाइन रुपीज़ का और जो हाई प्राइस है सेवेंटी वन पॉइंट एटी पैसे का। तो सेवेंटी वन पॉइंट एटी पैसे तक ये share पहुंचा और उसके बाद गिरावट बना और अभी फिफ्टी एट रुपीज़ के आसपास चल रहा है, फिफ्टी एट पॉइंट नाइन्टी पैसे के आसपास share चल रहा है। टेक्निकली share कुछ स्ट्रॉन्ग नहीं है। टेक्निकली जो है अगर आप देखते हैं तो ये share कुछ खास नहीं है, तो मतलब दोस्तों share यहाँ से भी ज़्यादा और गिरावट बना सकता है। टेक्निकली share एक बयालीस लेवल पे चल रहा है। तो ज़्यादातर इन्वेस्टर्स अभी अगर देखेंगे तो यहाँ पे हमें लगता है कि फिलहाल जो है जिसने भी ज़्यादा प्राइस में खरीद के रखा है तो एक बार अच्छी तरह से रिसर्च कर लीजिए होल्ड करने से पहले। और अगर कोई आप यहाँ पे खरीदना चाहते हैं तो हमें लगता है कि दोस्तों बिल्कुल भी खरीदारी नहीं करना चाहिए, क्योंकि share अगर यहाँ से गिरावट बनाएगा तो उसके बाद आप एक बार सोच सकते हैं। आपको कैसा लगता है ifci का share, जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। Disclaimer देना चाहेंगे दोस्तों, हम लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहे कि कोई भी share आपको खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए। रिक्वेस्ट करते हैं जब भी आप कोई share खरीदते हैं या बेचते हैं खुद से एक बार जरूर रिसर्च कर लीजिए, हम लोग से रजिस्टर्ड नहीं है। उम्मीद है जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल फिनोविश को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए।